Have you ever wondered कि आपके पास आपके वार्डरोब में एक से एक amazing dress and ethnic wear designs हैं, ड्रेसेस की ऑफ कोर्स, और उसमें अलग अलग नेक डिजाइंस होती हैं। किसी का काउल नेक है, किसी का deep neck है, किसी का round neck है, किसी का v neck है, किसी का boat neck है, किसी का scoop neck है, किसी का sweetheart neckline है, तो किसी का off shoulder है। सो, इसके साथ परफेक्ट यानी Ideal necklace design कौन सी होनी चाहिए, इसी के बारे में बात करेंगे इस वीडियो में। हाय, आप सभी खूबसूरत दोस्तों को मेरा नमस्ते। मैं हूं सौमित्र, आपका jewellery expert from Dazzles fashion and costume jewellery. Dresses के necklines के बारे में बात करने जाए तो कोई लिमिट नहीं है। हम अपने इस वीडियो के अगर वीडियो फ्लो के बारे में बात करें तो इन सभी तरह के necklines के बारे में हम डिटेल में बात करेंगे। सभी तरह की necklines कवर्ड हो जाएंगी। हम ये बताएंगे कि सबके साथ आइडियल कौन सी नेकलेस अच्छी लगती है और किसके साथ क्या नहीं पहनना चाहिए। इसके बाद हम साड़ी के ऊपर, साड़ी में जिस तरह का नेक डिज़ाइन क्रिएट होता है उसके ऊपर आपको Ideal नेकलेसेस क्या फिट करनी चाहिए उसके ऊपर भी बात करेंगे। और ये सिर्फ ब्राइडल के बारे में बात नहीं कर रहे हैं, हम bridal, non bridal, casual, outing with friends, her case की बात कर रहे हैं। आपको जैसा ओकेजन हो उसके हिसाब से हैवी या लाइट रख सकते हैं, बट हम necklace design टाइप के बारे में बता देंगे आपको, जिससे कि आप डिसाइड करने में सक्षम रहें। इससे पहले आइए जान लेते हैं कि वो फंडा क्या है जिसके बेसिस पे ये डिसाइड करना होता है। कैसी necklines के साथ कैसा necklace design पहनना है उसका फंडा बहुत सिंपल है। तीन बातें आपको ध्यान में रखनी है। पहला, don't mess with your neckline, यानी कि जो आपके ड्रेस की necklines की डिजाइन है उसके साथ उलझिए मत, उसको कचड़े में कन्वर्ट मत करिए, no let it shine. Second, आपके necklines से जो आपके नेक में आपके पास स्पेस है, play with that, it's a very crucial point. And third, सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट, सबसे सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट, हमेशा अपने ड्रेसिंग का पर्पस ध्यान में रखते हुए ही necklace design सेलेक्ट करिए। थोड़ा सा कंफ्यूजन होना लाजमी है, आगे समझ में आ जाएगा। Sweetheart neckline से शुरुआत करते हैं। बहुत ही स्पेसिफिक टाइप का necklines है, बहुत ही खूबसूरत necklines है और बहुत ज़्यादा ट्रेंड में भी है। अब आप ब्लंडर क्या करते हो कि ये necklines का आप ब्लाउज बनवा लेते हो, एथनिक वेयर की फिलहाल बात कर लेते हैं। आपने बहुत खूबसूरत सा ब्लाउज और अपना लहंगा वगैरह डिज़ाइन करवा लिया। उसके बाद आपने डिज़ाइनर्स के ज्वेलरी देखी, देखा कि यार बहुत अच्छे हैवी चोकर्स चल रहे हैं पूरा ऊपर से लेकर नीचे तक, आपने वो भी खरीद लिया और आप अपने स्पेशल दिन पहनने निकल पड़े। हुआ क्या, ब्लंडर हो गया। हुआ ये कि उस चोकर के डिज़ाइन से आपके sweetheart neckline का जो शेप है वो छिप गया। जो मैंने आपको फंडा बताया था, don't mess with your neckline, आपने वही ब्लंडर कर दिया। आपके पूरे necklines का शेप ही की विजिबिलिटी ऑलमोस्ट निल हो गई। गड़बड़ बात है, नहीं करना चाहिए। करना क्या चाहिए, ऐसा कोई भी ज्वेलरी सिलेक्ट करिए जो कि आपके sweetheart neckline से एटलीस्ट एक दो इंच ऊपर तक ही रहे।
Let your neckline shine, let it breathe at least, right. क्या पहन सकते हैं आप? गले से सटा हुआ कोई भी round neck नेकलेस पहन सकते हैं, चोकर पहन सकते हैं, कैजुअल ड्रेसिंग या ब्राइडल ड्रेसिंग के हिसाब से इसको हैवी और लाइट कर सकते हैं। पेंडेंट अगर पहनना है तो छोटे लेंथ का पेंडेंट पहनिए। इस पूरे वीडियो में जब मैं छोटे लेंथ का पेंडेंट कह रहा हूँ तो ध्यान रखिए मैं 16 इंच से ज़्यादा लंबे चेन की बात नहीं कर रहा हूँ। और जब मैं लंबे पेंडेंट सेट की बात करूंगा तो कम से कम 24 इंच लेंथ की बात करूंगा मैं, राइट। तो आप छोटे पेंडेंट सेट्स पहनिए जो कि आपकी sweetheart neckline के ऊपर जो गर्दन दिख रही है उसी में ही खत्म हो जाए। यहाँ long necklaces and long pendant sets के लिए मना करूंगा because sweetheart neckline का एक बहुत ही पर्टिकुलर शेप होता है। सोचिए उसके ठीक बाजू से ऐसा एक लॉन्ग सा हार जा रहा है, जो वो शेप की खूबसूरती है ना उसको वो मैसअप कर देगा। सो लॉन्ग नेकलेसेस मेरे हिसाब से मत पहनिए, लॉन्ग पेंडेंट सेट्स मत पहनिए, short chokers, short necklaces and let your neckline breathe. Boat neckline भी बहुत ही पॉपुलर है ड्रेसेस में, कैजुअल ड्रेसेस में भी, वेस्टर्न ड्रेसेस में भी और एथनिक ड्रेसेस में भी। अब boat neck जब आप पहनते हो तो आपके नेक में बहुत कम सी जगह बचती है। सो आपके पास ऑप्शन क्या क्या है? अगर आपको नेकलेस पहनना है तो आप नेकलेस पहनिए सिंगल लाइन का, या मैक्सिमम उसकी विड्थ जो है एक इंच की हो तो बहुत अच्छा। आपकी गर्दन स्लेंडर है, चोकर पहनिए, कोई दिक्कत नहीं है, बट आपका नेकलेस आपके boat neck लाइन को ओवरलैप ना करे, ये बिल्कुल नहीं होना चाहिए। इसका आपको बहुत खास ध्यान रखना है। आप नेकलेस अवॉइड कर सकते हो, आप अपने हैवी इयरिंग्स, हैवी डैंगलर्स या खूबसूरत डिज़ाइन को फ्लॉन्ट करिए, गला खाली रहने दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। But if you choose to wear a neckline necklace तो आप सिंगल लाइन या बहुत पतला सा पहनिए, और तब भी ध्यान रखिए कि आपकी boat neckline और आपके नेकलेस के बीच में ब्रीदिंग स्पेस होनी चाहिए। यहाँ पर आप लॉन्ग ओवरलैपिंग पर्ल चेन्स या फिर पर्ल के नेकलेस सेट्स या फिर लॉन्ग नेकलेस सेट्स भी पहन सकते हैं, but with a word of caution. दो तरह के boat neckline के नीचे के डिजाइन हो सकते हैं। एक बिल्कुल प्लेन ड्रेस है, सपोज करिए आपने ब्लैक, ऑलिव ग्रीन या इस तरह का कुछ पहन रखा है जो प्लेन कलर है। जब आप प्लेन कलर का कुछ पहनते हो तो उसके ऊपर ओवरलैपिंग ज्वेलरी अच्छी लगती है, दोनों की इंडिविजुअलिटी अलग-अलग दिखती है, उभर के आती है। लेकिन अगर आपका जो ड्रेस का डिज़ाइन है वो बहुत ज़्यादा हैवी है, एम्ब्रॉयडर्ड है, प्रिंटेड है, उसके ऊपर आप necklace, long necklace, overlapping pearls मत पहनिए। एक तो वो बहुत ज़्यादा ऑलरेडी you know बहुत ज़्यादा लाउड है, ऊपर से अगर आपने उसके ऊपर ओवरलैपिंग ज्वेलरी पहन ली तो ओवरऑल मेस क्रिएट हो जाएगा, राइट। तो आप समझ गए होंगे, अगर आपका प्लेन है तो उसके आप ओवरलैप करिए, अगर आपका प्लेन नहीं है, ऑलरेडी बहुत ज़्यादा लाउड कहानी कह रहा है, उसके ऊपर ज़बरदस्ती की और ज्वेलरी मत थोपिए, correct. I hope you got it. Off shoulder neckline की बात करें तो इसमें भी boat neck की तरह ही आप जो है गर्दन से चिपके हुए यानी कि round neck, चोकर या फिर एक्स्ट्रा लॉन्ग नेकलेसेस या पर्ल नेकलेसेस पहन सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। अगर आपको शॉर्ट पेंडेंट सेट्स पहनना है for a casual wear, 16 inch का बहुत लाइट सा एकदम गर्दन से जो चिपक करके आया छोटे से पेंडेंट के साथ, गुड टू गो। इसमें भी ध्यान वही रखना है कि अगर आपके ड्रेस में डिज़ाइन का एलिमेंट हैवी है तो ओवरलैप करने की ज्वेलरी को ज़रूरत नहीं है, ऊपर की तरफ रखिए, that's sufficient.
scoop neckline एक बहुत ही कॉमन सी नेकलाइन है जो मोस्टली सबके ऊपर सूट करती है। अपना पर्पस ऑफ ड्रेसिंग याद रखिएगा, जो मैंने आपको कहा था फंडा बताते वक्त। खैर, इसमें आप पहन क्या क्या सकते हैं, इसमें आप सब तरह के नेकलेस डिज़ाइंस पहन सकते हैं। बस एक चीज़ ध्यान रखनी है कि जो आपकी स्कूप नेकलाइन की जो बाउंड्री आ रही है, ऐसी कोई ज्वेलरी मत पहने जो जस्ट उसी के ऊपर आके ख़त्म हो रही हो या जस्ट उसको आधा एक इंच से ओवरलैप कर रही हो। सब कुछ इसमें अच्छा है, छोटा pendant, long pendant, long necklace, overlapping necklaces. Overlapping का फंडा वो सबके लिए कॉमन है, ध्यान रखिएगा। Chokers, round necklaces, but purpose of dressing याद रखिए। मैंने आपको बताया था कि आपका पर्पस ऑफ ओवरऑल ड्रेसिंग क्या है। ओवरऑल ड्रेसिंग में ज्वेलरी की ड्रेसिंग भी आती है। ओवरऑल आपका पर्पस है, मान लीजिए लंबा दिखना, तो आप चोकर अवॉइड करोगे। मान लीजिए आपकी गर्दन मोटी है, या मान लीजिए आपका चेहरा बहुत ज़्यादा राउंड है और आपको लेंथ का इल्यूजन क्रिएट करना है, तो आप ओवरलैपिंग लॉन्ग नेकलेसेस में जाओगे, चोकर अवॉइड करोगे। ये सारे फंडे के ऊपर मैं ऑलरेडी दो तरह के वीडियोस बना चुका हूँ। आई होप आप में से मोस्टली जो लोग सब्सक्राइब कर चुके हैं वो तो देख ही चुके होंगे, लेकिन जिनको देखना है उन, उसके लिए मैं लिंक यहाँ ऊपर दे रहा हूँ एक के बाद एक, तो आप देख सकते हैं, जहाँ पर मैंने फेस शेप के हिसाब से ज्वेलरी डिज़ाइन सिलेक्शन के बारे में बताया है और नेक शेप के हिसाब से भी ज्वेलरी सिलेक्शन के बारे में बताया है। अगर आप कोई ऐसी ड्रेस पहन रहे हैं जिसमें कॉलर्ड नेक है, तो बहुत सिंपल सी बात है, उसमें आप स्मॉल पेंडेंट, लाइट पेंडेंट ही पहनेंगे। उसके ऊपर कोई भी ओवरलैपिंग मत ट्राई करिए, वो आपके नेकलाइन को मैसअप कर देगा, राइट। आप चाहें तो स्लीक चोकर्स भी पहन सकते हैं, डिपेंड करता है कि आपकी नेक आपको वो चीज़ अलाउ करती हो तो। जनरली ये casual wear या पार्टी वेयर के लिए ही करेक्ट रहती है। turtle neck की बात करते हैं, बट आप में से हो सकता है कुछ लोग सोचे कि turtle neck वाली चीज़ पहन के हम पार्टी वेयर में कहाँ जाने वाले हैं। जा सकते हैं। अच्छी ड्रेसिंग सेंस और स्मार्ट ड्रेसिंग सेंस करें तो कई लोग जब विंटर वेयर आता है तो turtle neck के फुल स्लीव्स के टॉप्स के साथ अच्छा नीचे स्कर्ट, बहुत डिज़ाइनर स्कर्ट्स या प्रिंटेड स्कर्ट या plain plus printed, plain plus embroidered, इस तरह के कॉम्बिनेशंस पहन के जाते हैं और वो पार्टी वेयर डेफिनेटली कहलाते हैं। तो वैसे में आपके लिए एक सबसे ज़्यादा जो Ideal necklace design है वो है overlapping long necklaces, pearl necklaces या लॉन्ग पेंडेंट सेट्स। अगेन आप चाहें तो नेकलेस अवॉइड कर सकते हैं अगर आपका टॉप ऑलरेडी लाउड है तो, यानी उसमें डिज़ाइन है, एम्ब्रॉयडरी है किसी भी तरीके की। लेकिन अगर नहीं है, वो प्लेन है और आप एक स्टेटमेंट क्रिएट करना चाहते हैं ज्वेलरी के थ्रू, तब आप डेफिनेटली ओवरलैपिंग ज्वेलरी पहनिए। अदरवाइज आप सिर्फ इयरिंग्स पहन करके अपनी इयरिंग के डिज़ाइंस को भी फ्लॉन्ट कर सकते हैं। अब आइए halter neck की बात कर लेते हैं। या halter neck छोड़िए, जितने भी तरह के डिफरेंट और डिज़ाइनर टाइप के necklines होते हैं उन सब की बात करते हैं। देखिए, मेरा मानना है कि अगर इतने डिज़ाइनर टाइप के आप नेकलाइन वाले ड्रेसेस पहन रहे हैं तो let them be.
Let them add that to your persona. उसके साथ ज्वेलरी ज़बरदस्ती ऐड करके उसको मैसअप नहीं करना चाहिए। आपको बहुत ज़्यादा पहनने का मन है तो अगेन 16 से 18 इंचेस की एक पतली सी चेन के साथ एक छोटा सा पेंडेंट आप पहन सकते हो, but keep it simple because neckline अपने आप में डिजाइनर है एंड लेट इट शाइन। आइए अब v neck या फिर deep cut V neck necklines की बात कर लेते हैं। मैंने आपको फंडा बताते वक्त कहा था कि understand the purpose of your dressing. अब यहाँ पर v neck में आप दो तरह के नेकलेसेस पहन सकते हैं। एक जो उसी तरह का वी शेप क्रिएट करे, यानी कि short pendant, overlapping long pendant या ओवरलैपिंग लॉन्ग नेकलेस जिसमें नीचे एक पेंडेंट हो, राइट। या फिर आपका गला खाली है तो आप गले के पास वाला राउंड नेकलेस या फिर चोकर भी पहन सकते हैं। अब आपको यहाँ ध्यान रखना है कि आपका पर्पज ऑफ ड्रेसिंग क्या था। हो सकता है कि आपने v neck या फिर लॉन्ग कट v neck इसलिए पहना हो ताकि आप एक इल्यूजन क्रिएट करना चाहते हो आपकी ओवरऑल पर्सनैलिटी में एक लेंथ का, तो उस केस में आप round neck या फिर चोकर मत पहनिए, आप उसी शेप का स्मॉल पेंडेंट या हैवी लॉन्ग पेंडेंट ओवरलैपिंग पहन सकते हो डिपेंडिंग अपॉन द ओकेजन. लेकिन अगर ऐसा कुछ भी नहीं है, आपने just out of love for V cut, V neck cut आपने पहना है, तो आप, आपका नेक अगर आपको अलाउ करता है तो आप choker and round neck necklaces भी पहन सकते हो। crew neck या फिर जनरल भाषा में round neck अगर नेकलाइन की बात करें तो यहाँ पर भी फंडा बहुत सिंपल है। अगर आपका ऊपर का टॉप प्लेन है तो आप ओवरलैपिंग लॉन्ग नेकलेसेस या पर्ल चेन्स या पर्ल के डिजाइन्स पहन सकते हो। अगर नहीं, आपको लगता है कि इसमें ऑलरेडी डिज़ाइन है और आपको ओवरलैप करके मेस क्रिएट नहीं करना है, तो आपके नेक में जितनी भी जगह है उसमें अगर ओकेजन की रिक्वायरमेंट है तो सिंगल लाइन का कोई नेकलेस पहन लीजिए या बहुत ही स्लीक सा एक चोकर पहन लीजिए, लेकिन तब भी स्पेस होना चाहिए। अगर आपको लगता है बिल्कुल स्पेस नहीं है तो avoid necklaces, just go for earrings. कई व्यूअर्स मुझसे पूछते हैं कि साड़ी के हिसाब से अलग-अलग तरह के नेकलेस डिज़ाइन कौन से पहने हैं, तो यहाँ पर भी वही फंडा आता है कि साड़ी में आप हर तरह के necklace, chokers, round neck, pendant sets, light pendant sets, long pendant sets, pearl chain सब कुछ पहन सकते हैं। डिपेंड किस पे करता है, आपका पर्पस ऑफ ड्रेसिंग क्या है, आपका ओकेजन क्या है, आपका नेक टाइप क्या है, आपका ओवरऑल पर्सनैलिटी टाइप क्या है, आपका फेस टाइप क्या है। सो अगेन मैं वीडियो कर चुका हूँ, नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दे दूंगा, आप उसको देख लीजिएगा, आप उस हिसाब से अपनी नेकलेस डिजाइन या ज्वेलरी सिलेक्ट कर सकते हैं। इस वीडियो में हमने बात तो कर ली कि अलग-अलग तरह के necklines के हिसाब से अलग-अलग तरह के नेकलेस डिजाइन कैसे सिलेक्ट करें, पर अपने आप में भी ये एक अलग मुद्दा है कि आप अपने ओवरऑल ड्रेसिंग में अपनी ओवरऑल पर्सनैलिटी के हिसाब से किस तरह की necklines सिलेक्ट करें। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि आप वो आपके लिए जो आइडियल एक नेकलाइन है वही ज़िंदगी भर पहने, बट जो आपके बहुत खास ओकेजन्स हैं जहां पर आप ही पॉइंट ऑफ फोकस होने वाले हो, वहां पर तो एटलीस्ट वो वाली आइडियल नेक लाइन आपको पहननी चाहिए अपने पर्सनैलिटी के हिसाब से। अगर आप चाहते हो कि मैं इस पर वीडियो करूं तो मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में बताइए क्या है वीडियो टॉपिक कि आपकी पर्सनैलिटी के हिसाब से आइडियल नेकलाइन कौन सी होनी चाहिए ड्रेस की। इस पर अगर चाहते हैं तो नीचे कमेंट सेक्शन में आप बताइए। आपको कोई डाउट है, आपको कोई सवाल है, लेकिन ये सब करने से पहले सब्सक्राइब करिए, बिकॉज बिना सब्सक्राइब करे मुझे आंसर करने में मज़ा नहीं आता। मज़ा नहीं आता मतलब मोटिवेशन फील नहीं होता है। सो आप मुझे मेल कर सकते हैं, नीचे, नीचे डिस्क्रिप्शन में मेल आईडी दिया हुआ है, कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, मैं आपका वहीं पर जवाब देने की कोशिश करूंगा। आप सब्सक्रिप्शन करने का सबसे बड़ा फ़ायदा है कि आप मुझे सजेशन दे सकते हैं वीडियोस का, और मैं उन वीडियोस मतलब उन सजेशन के ऊपर वीडियोस बनाता हूँ, राइट। जैसे कि ये भी बहुत सारे व्यूअर्स का सजेस्टेड टॉपिक ही है, राइट। सो मिलते हैं अगले हफ्ते with a brand new topic, maybe suggested by you guys. I am Soumitra, your jewelry expert from Dazzles Fashion and Costume Jewelry.